सलाम वालेकुम, उम्मीद करते हैं आप बेहतर होंगे। यहाँ पे ये वीडियो आपके लिए लाया गया है Urdu Pedagogy का। तो जिनकी भी लैंग्वेज वन या लैंग्वेज टू उर्दू है, CTET paper one paper two, इस वीडियो को देखिए और कमेंट करके बताइए ये वीडियो आपकी सब्जेक्ट उर्दू को, उर्दू के क्वेश्चंस को हल करने में काफ़ी मदद करेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके पहले चैनल पे हर सब्जेक्ट को डिटेल से पढ़ाया गया है, चाहे ईवीएस हो, बाल विकास हो या फिर हिंदी हो या फिर संस्कृत, सभी विषय को डिटेल से पढ़ाया गया है। तो प्लीज़ आप उनकी प्लेलिस्ट को नीचे कमेंट बॉक्स से चेक करें। हर सब्जेक्ट को डिटेल से प्रीवियस ईयर कराया गया है। एक एक वीडियो में कंप्लीट मैराथन क्लासेस भी कराई गई। तो चलिए शुरू करते हैं। ईवीएस को आप देख लीजिएगा कमेंट बॉक्स से।
हेलो दोस्तों, Urdu Pedagogy अगर हम बात करें ctet 2021 के लिए कि Urdu Pedagogy की बात करें तो इसमें 30 क्वेश्चन आते हैं उर्दू में, ठीक है। 15 क्वेश्चन जो होते हैं वो आपके Urdu Pedagogy के होते हैं, 15 आपके सब्जेक्ट वाइज होते हैं, यानी कि थ्योरी वगैरह पूछी जाती है। देखिए, अगर बात करें हम कि उर्दू का पेपर हमें कैसे सॉल्व करना है और कैसे हम अच्छे से अच्छे नंबर उर्दू में ला सकते हैं, तो इसमें तीन चीज़ें आपको देखनी है। पहली कि आपकी तैयारी अच्छी होनी चाहिए। दूसरी अगर बात करें कुछ ट्रिक्स ऐसी होती हैं, अगर हम उनको फॉलो कर लेते हैं, ठीक है, तो अच्छे से नंबर हम पा सकते हैं उर्दू में। तो इस वीडियो में बात करूंगी कुछ शब्दों की, जिसमें मैं कुछ निगेटिव शब्द देखूंगी और साथ में पॉजिटिव। निगेटिव की बात करें तो अगर आपको ये जो मैं शब्द आपको बताऊंगी, अगर आपको ये मिलते हैं एग्जाम में, पेपर में, तो आपको उनको गलत करना है, ठीक है, निगेटिव शब्दों को, अगर आपका क्वेश्चन पॉजिटिव है तब। तो चलिए देखते हैं कुछ शब्दों को। अगर हम बात करें पहले शब्द की, अगर हम बात करें कठोर अनुशासन, देखिए मैंने इसमें तीनों चीज़ें लिख दी हैं, स्ट्रिक्ट डिसिप्लिन, यानी कि इंग्लिश वाले में भी मेंशन कर दिया। अगर आप इंग्लिश का देखना चाहोगे तो ये इंग्लिश के कीवर्ड्स हो जाएंगे, ठीक है, और अगर आप हिंदी के देखना चाहते हो हिंदी के हो जाएंगे, साथ में आपको उर्दू के भी कीवर्ड्स मिल जाएंगे। तो इस वीडियो में हम बात करते हैं उर्दू पे, ठीक है। अगर आपके उर्दू के पेपर में आपको मिलता है सख्त नज्म व जब्त, अगर बच्चे के लिए सख्त नज्म व जब्त की बात की गई है, शब्दों की बात की गई है, तो ये बच्चों के लिए सरासर गलत होता है और इसको आपको गलत करना है, ठीक है। आपको चारों ऑप्शन में देखने हैं। अगर आपका क्वेश्चन पॉजिटिव है, सोच लीजिए कि अगर क्वेश्चन पूछा गया कि बच्चों को पढ़ाने के लिए क्या आवश्यक है, ठीक है, तो आपको तीन तो पॉजिटिव दे दिए जाएंगे या फिर आपको एक पॉजिटिव दे दिया जाएगा, बाकी तीन निगेटिव होंगे, जैसे दंड देना चाहिए, ठीक है, या फिर बेईमानी होनी चाहिए, कंठस्थ पर ध्यान देना चाहिए, सख्त नज्म व जब्त पर ध्यान देना चाहिए। तो ये तीन जो भी मैंने अभी शब्द बोले ना, ये सब गलत हो जाएंगे, ठीक है। और उसके साथ में एक ऑप्शन मिलता है कि भा, समृद्ध भाषिक वातावरण, तो आपका कौन सा सही हो जाएगा, समृद्ध भाषिक वातावरण, ठीक है।
तो यह आपको ध्यान रखना है। तो चलिए देखते हैं सख्त नज्म व जब्त। अगर सख्त नज्म व जब्त की बात की गई है तो ये बच्चों के लिए सरासर गलत होता है, इसको आपको गलत मानना है, ठीक है। अगली बात करें ओनली, यानी कि केवल, बच्चों के लिए केवल, यानी कि अगर हम बात करें सिर्फ या महज, जैसे सिर्फ या महज शब्दों का जिक्र किया गया है सवाल में, तो ये भी क्या होगा, गलत हो जाएगा, ठीक है। महत्वहीन, महत्वहीन की बात करें तो इसका अर्थ होता है बेमानी, यानी बच्चों के लिए बेमानी शब्द का यूज किया गया है तो ये भी क्या होता है, सरासर गलत होता है। अब जैसे रटने पे ध्यान देना, बच्चों को सिर्फ रटना ही सिखाया जा रहा है कि कोई पोयम दे दी या फिर कुछ शब्द दे दिए या कोई कहानी दे दी, उसको रटने के लिए दे दिया, ठीक है। तो रटना या कंठस्थ करना कोई भी ऑप्शन में है तो वो भी क्या होगा, गलत हो जाएगा। और रटने से देखिए, रटने से ना ही कोई नॉलेज बढ़ती है और ना ही बच्चा अच्छे से सीख पाता है, ठीक है। रटने का मतलब होता है कि जो दो तीन लाइनें दे दी गई हैं बस उसको ही वो रट के ले आएगा, ना उससे उसको कोई ज्ञान मिला और ना उससे कुछ सीखा, ठीक है। तो रटना अगर यूज हुआ है तो वो भी क्या होगा, गलत हो जाएगा। उपेक्षा, बात करें उपेक्षा, उपेक्षा मतलब इग्नोर करना, ठीक है, बच्चों को इग्नोर करना। इग्नोर की अगर हम बात करें उपेक्षा की, ठीक है, अगर उर्दू की बात करें तो नज़रअंदाज करना, क्या करना, नज़रअंदाज करना। अगर बच्चों को आपको किसी भी ऑप्शन में बच्चे के लिए नज़रअंदाज का नज़रअंदाज शब्द का उपयोग किया गया या प्रयोग किया गया तो ये भी क्या होगा, गलत हो जाएगा। फिर अगली अगर हम बात करें depending on the text book, depending on the text book यानी कि पाठ्यक्रम पर निर्भर, ठीक है। अगर हम बच्चों को सिर्फ पाठ्यक्रम पर ही निर्भर रखते हैं तो ये भी क्या होता है, निगेटिव वे में जाएगा और ये ऑप्शन भी गलत हो जाएगा। उर्दू में अगर हम बात करें तो दर्सी किताब पर मुनासिब, ठीक है, दर्सी किताब पर मुनासिब, तो अगर दर्सी किताब पर मुनासिब आपको ये शब्द मिलता है तो ये भी क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। नेक्स्ट हम देखते हैं अगला, अगला अगर देखिए हम बात करें तो अगला है मश्क करने पर जोर। मश्क करने पर जोर का अर्थ होता है कि सिर्फ अभ्यास पर ही बल देना, यानी कि बस सिर्फ होमवर्क देना और उसे होमवर्क ही कराना, बाकी कोई भी उसका ज्ञान नहीं बढ़ रहा है, ठीक है। होमवर्क करने से सिर्फ होमवर्क पर ज़्यादा प्रेशर दिया जा रहा है तो ये भी क्या होता है, गलत होता है, इसको भी आपको गलत करना है। अगला हम देखते हैं परीक्षा। परीक्षा उर्दू की बात करें इम्तिहान, ठीक है, इम्तिहान की बात करें तो सिर्फ ज़्यादा से ज़्यादा इम्तिहान लिए जा रहे हैं हम बच्चों के, तो ये भी क्या होता है, निगेटिव होता है। फिर अगली अगर हम बात करें तो अगला है हमारा, अगला है क्वात। क्वात का मतलब होता है यानी कि व्याकरण, सिर्फ व्याकरण पे ही हम ध्यान दे रहे हैं तो ये भी क्या होता है, गलत होगा, इसको भी आपको गलत समझना है। फिर अगला है हमारा लापरवाही। लापरवाही की बात करें, लापरवाही, ठीक है, तो इसमें भी इसमें भी लापरवाही पढ़ेंगे। तो लापरवाही, अगर बच्चों के प्रति आप लापरवाही हैं, किसी भी ऑप्शन में दिखा गया कि बच्चों पे ध्यान नहीं देना है या बच्चों को छोड़ देना है ऐसे ही, जैसे ही वो सीख रहे हैं वैसे ही छोड़ देना, कोई ध्यान नहीं देना है, तो ये भी क्या हो जाएगा, निगेटिव हो जाएगा। और ये अगर आपको मिलता है किसी भी ऑप्शन में लापरवाही, तो इसको भी आपको निगेटिव लगाना है, यानी कि नहीं लगाना, ऑप्शन में गलत कर देना, ठीक है। फिर देखिए दंड, दंड की बात करें, दंड उर्दू में बोलते हैं सजा, ठीक है। देखिए दंड की अगर हम बात करें तो दंड तो देना ही नहीं है। अगर किसी भी ऑप्शन में आपको दंड मिलता है उसको गलत करना ही, अगर आपका प्रश्न पॉजिटिव है तब, ठीक है। तो दंड देना ही नहीं है और एनसीएफ भी दंड को मान्यता नहीं देता, ठीक है। तो दंड नहीं देना। और देखिए दंड की बात करें तो दंड ऐसा नहीं सिर्फ शारीरिक रूप से दंड होता है, दंड मानसिक भी होता है। आप ज़्यादा से ज़्यादा अभ्यास करा रहे हैं, ये भी क्या एक तरीके का दंड है, ठीक है। तो कोई सा भी दंड हो, चाहे शारीरिक हो या मानसिक हो, तो कोई सा भी दंड बच्चे को नहीं देना है, तो ये भी क्या होगा, गलत हो जाएगा। चलिए अब देखते हैं कुछ पॉजिटिव पॉजिटिव शब्द देखते हैं। अगर पॉजिटिव शब्दों की बात करें तो इनको आपको जैसे ही आपको ये शब्द मिलते हैं आपको उनको सही करना है, ठीक है। तो इसमें कुछ ज़्यादा आपको पढ़ने की भी ज़रूरत नहीं है, आपको आप देखेंगे अगर आप इस चीज़ों को फॉलो करते हैं तो आपको ऑटोमेटिकली ये शब्द मिल जाएंगे और आपके सारे ऑप्शन सही हो जाएंगे। ज़्यादा से ज़्यादा पेडागोजी आप हल कर सकते हैं, चाहे वो इंग्लिश में हो, हिंदी में हो या फिर आपकी उर्दू में हो, ठीक है। तीनों इसमें देख के हम चल रहे हैं। तो चलिए देखते हैं कुछ पॉजिटिव वर्ड। देखिए ये तो आपका हर, अगर हम बात करें जितने भी आप पेपर उठा के देखेंगे तो आपको ये ऑप्शन ज़्यादातर मिल जाएगा। समृद्ध भाषिक वातावरण, ठीक है, समृद्ध भाषिक वातावरण। उर्दू की बात करें तो खुशहाल लिसानी माहौल, अगर आपको किसी भी ऑप्शन में मिलता है खुशहाल लिसानी माहौल तो इसको भी आपको क्या करना है, सही करना है, ठीक है। अगर आपका क्वेश्चन पॉजिटिव है, देखिए क्वेश्चन कैसे बन सकता है, ऐसे कि बच्चे को आ, सीखने के लिए क्या ज़रूरी है, ठीक है। तो बच्चे को सिखाने के लिए क्या, या फिर ऐसे मिलता है कि आप बच्चों को कैसे सिखा सकते हैं, तो आपको तीन ऑप्शन दे देगा, चार ऑप्शन कि दंड देकर, ठीक है, या सख्त या नज्म से, ठीक है, या दरसी किताब पर मुनासिर रखा जाए, ठीक है, या फिर आपको दे देगा कि खुशहाल लिसानी माहौल। तो बच्चा सबसे ज़्यादा कहाँ सीखेगा, खुशहाल लिसानी माहौल, यानी कि समृद्ध भाषिक वातावरण में बच्चा सबसे ज़्यादा सीखेगा, ठीक है। फिर देखते हैं अगला क्वेश्चन, अगला हम शब्द देखते हैं, ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट है और यहाँ से ये भी क्वेश्चन ज़्यादातर आपको मिल जाएगा, सही है। दृश्य श्रव्य सामग्री, यानी कि विविध दृश्य श्रव्य सामग्री का प्रयोग। दृश्य श्रव्य सामग्री जैसे आप टेप रिकॉर्डर, टेप रिकॉर्डर कैसा होता है, श्रव्य सामग्री होती है। दृश्य श्रव्य की बात करें तो आप देख सकते हैं जैसे आपका कंप्यूटर, ठीक है, ये भी दृश्य श्रव्य सामग्री में आ जाएगा। अगर हम बात करें उर्दू की तो दृश्य श्रव्य सामग्री सामग्री तो इसकी अगर हम बात करें तो मुतफरिक समय वसरी असीवा का इस्तेमाल, ठीक है, मुतफरिक समय वसरी इस्तीफे का इस्तीफा का इस्तेमाल, ठीक है। अगर विविध देखिए अब इस यहाँ से क्वेश्चन ये बनता है कि बच्चे को आप सबसे अच्छे तरीके से कैसे पढ़ा सकते हैं या फिर कैसे समझा सकते हैं या कैसे ज्ञान दे सकते हैं या फिर अधिगम कैसे करा सकते हैं। तो सबसे बेस्ट अधिगम की बात करें हम तो दृश्य श्रव्य सामग्री के द्वारा बच्चा सबसे अच्छे तरीके से सीखता है। क्यों सीखता है? क्योंकि उसकी सारी इंद्रियां क्या होती हैं, काम करती होती हैं, ठीक है। तो इसलिए ये आपको सही लगाना है, ये भी पॉजिटिव में आ जाएगा। फिर अगला अगर हम बात करें जैसे मातृभाषा का प्रयोग, मातृभाषा के प्रयोग की अगर हम मातृभाषा का प्रयोग यानी कि मादरी ज़बान का इस्तेमाल, ठीक है। अगर हम बच्चों को पढ़ा रहे हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा हम ऐसे शब्दों को यूज़ करें जो बच्चे ने सीख रखा हो, ठीक है। प्राइमरी लेवल पर जब बच्चा आता है तो वो क्या सीखा होता है, सिर्फ घर की भाषा, ठीक है, अपने आसपास की भाषा सीखा होता है। तो हमको बच्चे को वैसे ही भाषा बोलनी है जो बच्चा जानता हो, यानी कि मातृभाषा, ठीक है। जैसे हिंदी, बच्चा ज़्यादातर घरे, जैसे हिंदी हम लोगों की मातृभाषा है तो हमको कैसे पढ़ाना है, उसको मादरी ज़ुबान में पढ़ाना है, ठीक है, मादरी ज़ुबान का ज़्यादातर इस्तेमाल करना है। फिर अगला हम देखें दैनिक जीवन से संबंध। दैनिक जीवन की बात करें तो रोज़मर्रा की ज़िंदगी से ताल्लुक, हम कुछ ऐसा पढ़ाएं जो उसकी रोज़मर्रा की ज़िंदगी से ताल्लुक रखता हो, ठीक है। तो ऐसा अगर किसी भी ऑप्शन में मिलता है तो वो भी क्या होगा, सही हो जाएगा। फिर सामाजिक अंतःक्रिया, सामाजिक अंतःक्रिया की अगर बात करें तो सामाजिक अंतःक्रिया यानी कि आपसी तालमेल, ठीक है। समाज में जो भी बच, समाज में जो भी बातें हो रही हैं या जो चीज़ भी है, समाज से ज़्यादातर बच्चा सीखता है, ठीक है। सामाजिक तामिल या तालमेल, ठीक है, सामाजिक तालमेल। तो अगर हम बात करें सामाजिक अंतःक्रिया की, तो सामाजिक अंतःक्रिया आप जानते भी होंगे कि वाइगोत्स्की ने ये सिद्धांत दिया है, सामाजिक अंतःक्रिया, सोशल इंटरेक्शन, ठीक है। तो बच्चा सबसे ज़्यादा कहाँ सीखेगा, सामाजिक वातावरण के अकॉर्डिंग सीखेगा, सामाजिक अंतःक्रिया के द्वारा सीखेगा। तो अगर ऐसे शब्द मिलते हैं ये भी क्या होगा, सही होंगे। नेक्स्ट हम देखते हैं प्रोजेक्ट कार्य, ठीक है, प्रोजेक्ट काम। प्रोजेक्ट काम यानी कि बच्चे को कोई भी एक ऐसा इजी सा टॉपिक या फिर कोई भी टॉपिक हम दे दें उसको प्रोजेक्ट कार्य करने के लिए, तो उससे क्या होगा, बच्चा ज़्यादा से ज़्यादा सीखेगा, ठीक है, और अपनी इंद्रियों का भी इसमें इस्तेमाल करेगा, सोच की क्षमता, तर्क करने की, वितर्क करने की क्षमता उसकी क्या होगी, बढ़ेगी। तो ये भी क्या होता है, पॉजिटिव है। फिर अगर हम बात करें तो अगला अगर हम बात करें, जैसे मैंने आपको बता ही दिया, तर्क करने की, मनन करने की, समझने की क्षमता क्या होगी, प्रोजेक्ट कार्य से बढ़ेगी। फिर अगला है विचारों का आदान प्रदान। देखिए ये बहुत ज़रूरी है, विचारों का आदान प्रदान। अगर हम बात करें विचारों के आदान प्रदान की तो मौके देना, ठीक है, यानी कि तबादले ख्याल। क्या है? तबादले ख्याल, विचारों का आदान प्रदान। जैसे बच्चा, अगर आप देख रहे हैं किसी भी क्लास में बच्चा आज मतलब बातचीत करके, एक दूसरे से बातचीत करके पढ़ते हैं, ठीक है, तो ये क्या करता है, अगर बच्चा कोई भी टॉपिक पे या कुछ भी एक दूसरे से बातें कर रहे हैं तो ये नहीं है कि वो अपना टाइम बर्बाद कर रहे हैं, उससे भी क्या कर रहे हैं, वो सीख रहे हैं, ठीक है। तो विचारों का आदान प्रदान भी अगर आपको मिलता है तो वो भी क्या होगा, पॉजिटिव होगा। नेक्स्ट है हमारा अवसर। अवसर की बात करें यानी कि मौके, मौके देना भी बच्चे को बहुत ज़रूरी है, ठीक है। कोई भी काम करने के लिए बच्चे को मौका देना, ये भी आपका पॉजिटिव है और इसको आपको सही करना है। फिर सृजनात्मकता, सृजनात्मकता की बात करें हम तो ये होता है तख्लीयत, ठीक है। तख्लीकियत का बात करें, सृजनात्मक यानी कि तख्लीकियत, तो देखिए अगर सृजनात्मकता की बात करेंगे तो ये भी क्या होता है, अगर आपको कहीं भी उर्दू में या फिर आपको हिंदी में, ठीक है, या फिर इंग्लिश में क्रिएटिविटी या फिर सृजनात्मक या तख्लीयत मिलता है तो ये भी क्या होता है, सही होता है, आपको इसमें सही टिक करना है। नेक्स्ट है प्रेरणा। नेक्स्ट है प्रेरणा। प्रेरणा की अगर हम बात करेंगे तो यह है तरगीब। क्या? तरगीब। अगर तरगीब आपको मिलता है तो इसको भी आपको सही करना है, मोटिवेशन सही करना है। देखिए इस वीडियो में सबसे अच्छी खासियत यह है कि आपको इंग्लिश भी मिल रहा है, हिंदी भी मिल रहा है और उर्दू भी मिल रहा है, ठीक है। नेक्स्ट हम देखते हैं सतत व व्यापक मूल्यांकन। सतत व व्यापक मूल्यांकन की बात करें हम तो अगर हम बात करें मुसलसल और जामे अंदाज कद्र, ठीक है, मुसलसल और जामे अंदाज कद्र, इसकी अगर हम बात करते हैं तो आपको अगर ये मिलता है किसी भी ऑप्शन में मुसलसल, मुसलसल और मुसलसल और जामे अंदाज कद्र अगर आपको मिलता है तो ये भी क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा, ठीक है। फिर अगला है एक्टिव यानी कि सक्रिय, ठीक है। अगर आपको सक्रिय यानी कि फ़आल मिलता है, फ़आल मिलता है तो ये भी क्या होता है, सही होता है और इसके ज़रिए भी आप इसको क्या करना है, आपको पॉजिटिव मानना है और इसको भी सही टिक करना है। फिर चाइल्ड सेंटर्ड यानी कि बाल केंद्रित, ठीक है, बाल केंद्रित की बात करें हम तो बाल केंद्रित की अगर हम बात करें तो बच्चा मरकूज, अगर आपको कहीं भी किसी भी ऑप्शन में बच्चा मरकूज मिलता है, बच्चा मरकूज का मतलब है बाल केंद्रित, जो शिक्षा होनी चाहिए वो बच्चे के अकॉर्डिंग होना चाहिए, बाल केंद्रित होना चाहिए, ठीक है, जहाँ पर बच्चे को सर्वा सर्वा समझा जाएगा। फिर है लर्निंग व डूइंग। लर्निंग व डूइंग यानी कि करके सीखना। करके सीखना सबसे बेस्ट माना जाता है कि करके सीखना, आप बाल विकास के सिद्धांत में भी आपने पढ़ा होगा करके सीखना, लर्निंग व डूइंग, ठीक है। तो करके सीखना भी अगर मिलता है आपको किसी ऑप्शन में तो ये भी क्या होगा, पॉजिटिव होगा।
नेक्स्ट है, बच्चों के विचारों को महत्व देना बहुत ज़रूरी है। बच्चों के विचारों को महत्व देना ये बहुत ज़रूरी है। जैसे बच्चों के ख्याल को अहमियत देना, बच्चों के ख्याल को अहमियत देना, तो बच्चे के ख्याल को अहमियत देना बहुत ज़रूरी है। जैसे बच्चे ने अगर पूछा आपसे कोई प्रश्न पूछा या कोई सवाल पूछा तो आप उसके विचारों को अहमियत देंगे। अगर आप उसके विचारों को अहमियत नहीं देंगे तो बच्चा क्या होगा, महत्वहीन हो जाएगा और धीरे धीरे उसके विचार क्या होंगे, दबने लगेंगे। तो ये भी बहुत ज़रूरी है और इसको आपको सही करना है। फिर नेक्स्ट है सर्वांगीण विकास, ठीक है। नेक्स्ट है सर्वांगीण विकास। सर्वांगीण विकास की बात करें, हिमजियत न हिमजियत नसोनुमा, ठीक है, हिमजियत नसोनुमा यानी कि अगर आपको हिमजियत नसोनुमा मिलता है तो ये भी क्या होगा, पॉजिटिव होगा और इसको भी आपको सही करना है। तो ये तो कुछ पॉजिटिव और निगेटिव शब्द, तो इससे आपको ज़रूर ही मतलब फ़ायदा मिलेगा। ऐसा नहीं है कि अगर आपको इसको देख लेते हैं एक से दो बार आप देख लीजिएगा, और बाकी आप जैसे ही प्रश्न पत्र खोलेंगे, आप सॉल्व करेंगे तो आपको ये डायरेक्टली आपको ये निगेटिव या पॉजिटिव शब्द क्या होंगे, मिल जाएंगे और आप इसको बिना पढ़े भी, ठीक है, अगर आपको नहीं भी आ रहा है वो प्रश्न तो आप उसको सही कर सकते हैं। तो ये था आज का वीडियो, आपको कैसा लगा कमेंट के माध्यम से बताइएगा। Thank you so much.